Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और जहाँ पे भी होंगे सब सुरक्षित होंगे। आज के इस ब्लॉग में जो है मैं आपको अपना गार्डन दिखाने वाली हूँ। गार्डन नहीं, वो मेरी बालकनी है जिसमें मैंने बहुत सारे प्लांट्स लगाए हुए हैं। अगर आप लोगों ने मेरा एनवायरनमेंट वाला एनवायरनमेंट डे वाला ब्लॉग देखा होगा तो उसमें मैंने थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दी थी, मैंने कौन कौन से प्लांट्स लगाए हैं। तो यस, चलते हैं हम अब गार्डन की तरफ, दिखाती हूँ मैं आपको अपना गार्डन। करते हैं हम यहाँ से। अगर जिन्होंने मेरा लास्ट ब्लॉग देखा होगा तब उन्हें पता होगा तब ये नहीं थे, तो ये जो है इनके बच्चे हैं, इन्होंने इनको जन्म दिया है। अब देखिए, पहले मेरे पास एक प्लांट थे, अब ये दो दो हो गए हैं। ये बेबी है हमारा, भी ऐसे ही हुआ है। यहाँ पे ये मेरे एलोवेरा जी हैं बड़े वाले, और ये इनके छोटे से बच्चू हैं। ये देखो छोटी सी एलोवेरा, मतलब मेरे पूरे प्लांट्स की भी फैमिली इंक्रीज़ हो रही है। और ये मेरा शांति का पौधा जो मैंने आपको पहले दिखाया था, जो कि पहले बहुत ज़्यादा छोटा था, बट अब देख सकते हो आप बहुत बड़ा हो गया है। तो इसका मतलब ये है, अंदाज़ा लगा लीजिए आप हमारे घर में कितनी शांति है हमारा पौधे को देख के। तुलसी माता लगाई हुई थी, ये बड़ी हो गई हैं। और ये है हमारा हरा हरा पुदीना। तो मैंने दो बार, दो तीन बार जो है पुदीने की चटनी बना ली है। और ये है हमारा फिकस ऑक्सीजन प्लांट, इसे भी मैंने बाहर रखा हुआ है। और ये है हमारी हरी हरी मिर्चियाँ, बहुत सारी मिर्चियाँ लग गई हैं अब तो मेरे पास। ये देखो मिर्चियाँ ही मिर्चियाँ हैं। और ये क्या है, कौन बताएगा? ये तो आर्टिफिशियल प्लांट है, मतलब आर्टिफिशियल प्लांट नहीं, आर्टिफिशियल की तरह लगता है। और ये है मेरी गिलोय की बेल। और ये तो क्रिसमस ट्री, तुलसी माता, लेमन ग्रास। तुलसी माता बहुत बड़े हो गए हैं, लेमन ग्रास है, इसकी चाय पीजिए। कैसा लगा आपको मेरा छोटा सा प्यारा सा गार्डन? मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है जब भी मतलब एक प्लांट से दूसरा प्लांट बनता है तो मतलब बहुत ज़्यादा खुशी होती है। जिस दिन मैंने देखा कि हाय एक छोटे एक प्लांट से दूसरा प्लांट पैदा हो रहा है, एलोवेरा का हो रहा है, दूसरा प्लांट हो रहा है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और जिस दिन हमारे घर ये मिर्चियाँ लगी, क्योंकि पहले बहुत बड़ा प्लांट हो गया, मिर्चियाँ लग नहीं रही थी। एक बार तो मेरा प्लांट जो है तूफ़ान आया तो वो टूट गया, क्योंकि वो बेंड हो गया, इतना वज़न वो संभाल नहीं पाया। फिर ये दूसरी बार मैंने लगाया और इसमें मिर्चियाँ ही नहीं लग रही थी, बट अब जब इसमें मिर्चियाँ लगी हैं तो मतलब इतनी ज़्यादा खुशी होती है कि यस यस। और मैंने अभी तक एक भी मिर्ची भी नहीं <laughs> तोड़ी है, सच्ची बताऊँ, मतलब बहुत ज़्यादा अंदर से खुशी होती है। अब लास्ट में आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन है कि जब मैंने आपको प्लांट्स दिखाए उनमें से कौन-कौन से प्लांट्स ऐसे हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं, वो बताएँगे आप लोग, जो कि हमारी हेल्थ के लिए हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और जिसको आप खा के हेल्दी वेल्दी रह सकते हैं। और दो प्लांट्स तो ऐसे ही हैं, प्लांट ही बोल लो उनको, पौधे ऐसे हैं मेरे, जो कि बाबा रामदेव हमेशा बोलते रहते हैं, घर पे लगाओ, खाओ उसको और रोग मुक्त हो जाओ। Thanks for watching.